Justforcode दोस्तों आ गया हूँ आप लोग अमेजिंग चैप्टर लेके HTML लैंग्वेज का, यानी कि जो आपका HTML का ट्यूटोरियल चल रहा है वो बहुत अमेजिंग ट्यूटोरियल होने वाला है। आगे धीरे धीरे आप बहुत सारी चीज़ें, नई नई चीज़ों को सीखने वाले हैं। इसके अंदर पेशेंस रखेंगे, धीरे धीरे काम करते रहिए। css का वीडियो इवनिंग में जाता है तो आप उसको भी देखते रहिए और HTML का वीडियो आप मॉर्निंग में देखते रहिए दोस्तों। और कंटिन्यूसली अगर आप पढ़ रहे हैं, इसके बाद javascript पढ़ाऊंगा, काफ़ी सारी चीज़ें आप सीखने वाले हो, ठीक है। धीरे धीरे वेब डेवलपमेंट के रिगार्डिंग सारी चीज़ें आपकी क्लियर हो जाएंगी। पेशेंस रख के काम करते रहिए। नोट्स वगैरह आपको मिल जाएगा, लेकिन थोड़ा पेशेंस रखेंगे उसके लिए। नोट्स वगैरह आपको लास्ट में मिलेगा, ठीक है। नोट्स आपको अच्छा सा नोट्स मिल जाएगा लास्ट में, पेशेंस रखेंगे उस चीज़ के लिए। तो नोट्स पे आपको ध्यान नहीं देना चाहिए। नोट्स पे आपको ध्यान देने के अगर आप, तो नोट्स से आप कुछ नहीं कर पाएंगे। आप प्रैक्टिकल, प्रैक्टिकल जब तक नहीं करेंगे आपका कुछ नहीं होने वाला। इसलिए अगर आपको, अ, अच्छे से अच्छे से इस फील्ड में आगे बढ़ना है तो आपके पास प्रैक्टिकल नॉलेज होनी चाहिए। नोट्स क्या करेंगे आप, ठीक है। नोट्स मैं आपको दे दूंगा फिर भी, यानी कि नोट्स आपके पास उतना होना चाहिए जितना, जितने से आपका काम हो जाए, ठीक है, जितने से आप इंटरव्यू वगैरह क्रैक कर ले जाएं, ठीक है। तो फिलहाल आपको उतने के लिए नोट्स मिल जाएगा, लेकिन आपको पेशेंस रखना होगा उसके लिए। फिलहाल इस वाले प्लेलिस्ट को आप वॉच करते रहिए, देखते रहिए, आगे काम करेंगे। वी एस कोड में आ जाइए, कंट्रोल एन करेंगे, कंट्रोल एस करेंगे, नया पेज बनाएंगे, यानी कि नया फाइल बनाएंगे। डेस्कटॉप पे सेव कर लूँगा मैं। इसका नाम, ये आपका चैप्टर सेवन है, इसलिए H T M L hyphen C H hyphen seven इसका नाम रखा। Dot H T M L extension code define कर देंगे। सबसे पहले तो आपको डॉक टाइप लिखना होगा, यानी कि HTML फाइव लिख रहे हैं तो यहाँ पर आप ऐसे लिखें डॉक टाइप HTML। उसके बाद आप HTML स्टार्ट करिए इस तरीके से, यानी कि HTML स्टार्ट कर देंगे। तो ये आपका सिंटेक्स है जो आपने शुरुआत में किया था। उसके बाद आपका हेड स्टार्ट होता है तो हेड लिखेंगे। उसके बाद आपका टाइटल स्टार्ट होता है। टाइटल में क्या होता है, टाइटल में अगर आपने यहाँ पर लिख दिया होम पेज, इसका मतलब क्या होगा, अभी आपके ब्राउजर के टाइटल में दिख जाएगा। जैसे यहाँ पर देखिए टाइटल में क्या दिख रहा है, Justforcode, क्योंकि मेरा चैनल खुला हुआ है। जो अपना website खोलेंगे जो भी हम बना रहे हैं तो यहाँ पर होम पेज दिखेगा। अब इस हेड टैग के ठीक नीचे आपका बॉडी टैग होता है, तो बॉडी टैग को स्टार्ट करके क्लोज कर लीजिए इस तरीके से। और इसी बॉडी टैग के अंदर हम काम करते हैं, यानी कि कुछ भी लिखते हैं बॉडी टैग के अंदर। तो फिलहाल अभी हम कुछ नहीं लिख रहे हैं, इसको कंट्रोल ओ करिए सबसे पहले और ओपन विद गूगल क्रोम कर लीजिए। तो ये रहा आपका, इसके आप राइट क्लिक करिए और ओपन विद गूगल क्रोम कर लीजिए। तो जब ये ओपन हो जाएगा, ये देखिए ओपन हो गया ना इस तरीके से, तो आपको टाइटल कहाँ दिखा, टाइटल आपको यहाँ दिखा, ये आपने यहाँ पर डिफाइन किया था, यानी कि यहाँ पर आपको डिफाइन, आपने डिफाइन किया था होम पेज, तो वही आपको यहाँ पर दिख रहा है टाइटल के रूप में। इसका आइकन कैसे चेंज करना है ये भी हम बताएंगे आपको आगे धीरे धीरे। पेशेंस रखिए, अभी आपको पेशेंस रखना हो-, होगा उसके लिए। अब आप अभी आपने एट्रीब्यूट पढ़ा था, यानी कि पिछले प्रीवियस वीडियो में कुछ आपने एट्रीब्यूट पढ़ा था। तो बॉडी से रिलेटेड क्या एट्रीब्यूट है, बॉडी से रिलेटेड यानी कि बॉडी का मतलब ये आपका बॉडी है, ये जो आपका व्हाइट कलर में पूरा पेज दिख रहा है, ठीक है। तो ये आपका एक ब्लैंक पेज आपको मिलता है, इसी के अंदर आप काम करते हैं। इसको अगर आप चेंज करना चाहते हो, इसका कलर चेंज करना चाहते हो या इसमें कोई इमेज वगैरह लगाना चाहते हो तो आप कर सकते हो। तो यहाँ पर आप आइए ज़रा, <clears throat> देखिए ये बॉडी, अगर आप बीजी कलर के नाम से एट्रीब्यूट यूज करते हो और यहाँ पर आप कोई भी कलर देते हो, जैसे मैंने रेड कलर दे दिया तो जो आपका बॉडी है उसका बैकग्राउंड कलर रेड हो जाएगा। ये देखिए, है ना, रेड हो गया। ग्रीन कलर देना चाहते हो तो यहाँ पर ग्रीन दीजिए, यानी कि ये भी एक एट्रीब्यूट है, बीजी कलर नाम का एक एट्रीब्यूट आपने यूज किया और उसका वैल्यू अगर आपने ग्रीन कर दिया तो बॉडी का कलर ग्रीन हो जाए, यानी कि जो आपका वेब पेज है उसका कलर आप चेंज कर सकते हो। ऐसे हमने चेंज कर दिया। कोई और कलर देना है, डीप पिंक देना है तो आप यहाँ पर डीप पिंक लिखिए, तो यानी कि कोई भी कलर दे सकते हो बीजी कलर के हेल्प से। देखिए नोटिस करिए डीप पिंक आ गया। अगर आपको इमेज लगाना है, इमेज अगर आप चाहते हो लगाना तो सबसे पहले तो इमेज को डाउनलोड करना होगा। तो आप यहाँ पर लिखिए जरा गूगल, ऐसे सर्च करिए जरा गूगल इमेजेज, है ना, यहाँ पर लिखेंगे गूगल इमेजेस, ठीक है। आपको गूगल इमेजेस ये वाली website दिख जाएगी, इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ से आप सर्च कर सकते हो इमेज वगैरह। तो आप यहाँ पर सर्च करिए जरा वॉलपेपर, ठीक है, वॉलपेपर एच डी ऐसे सर्च कर लीजिए। और क्या साइज में चाहिए आप साइज वगैरह भी यहाँ पर जो है ले सकते हो। तो फिलहाल आप इस पर क्लिक करिए इस तरीके से और यहाँ से डाउनलोड कर लीजिए किसी भी इमेज को, ठीक है। तो यहाँ पर आप जो है इस पर क्लिक करके राइट क्लिक करिए और सेव इमेज एज कर लीजिए। तो यहाँ पर आपको कहीं ना कहीं सेव इमेज एज ये रहा, इस पर क्लिक करिए और डेस्कटॉप पे सेव कर लीजिए। तो डेस्कटॉप पे मैं इसका नाम दे देता हूँ, नाम चेंज कर देंगे B G dot J P G या जो भी रहने के, बस बी जी लिख दीजिए नाम आपका, ठीक है। सेव कर देंगे तो ये सेव होकर डेस्कटॉप पे चला जाएगा। अगर आपका डाउनलोड फोल्डर में जाता है तो डाउनलोड फोल्डर से इसको निकाल के आप यहाँ पर सेव कर लेंगे, ठीक है। तो ये आपका फोटो में ओपन कर लेते हैं, देखते हैं ओपन होता है कि नहीं, ठीक है। ये देखिए, अच्छा ये जो है दूसरा कोई फॉर्मेट डाउनलोड हो गया तो इसको डिलीट कर देंगे। हमें पीएनजी वगैरह में डाउनलोड करना होगा तो इसको हमने डिलीट किया इस तरीके से, क्लोज कर लेंगे, ठीक है। इसको आप इसको डिलीट कर दीजिए, ठीक है। <clears throat> ठीक है, नहीं डिलीट हो रहा, थोड़ी देर बाद डिलीट करेंगे। आइए ज़रा यहाँ पर, तो हमें दूसरा कोई फॉर्मेट डाउनलोड करना होगा, इसको कट कर दीजिए, कोई और इमेज देख लीजिए। तो ये भी आपका एक इमेज है, तो ये वाला इमेज ले लीजिए, ये आपका है। सेव इमेज एज पे क्लिक करेंगे इस तरीके से और उसको भी हम सेव कर लेंगे। तो ये रहा सेव इमेज एज, इस पर क्लिक करिए और डेस्कटॉप चूज़ करेंगे, ये रहा डेस्कटॉप, और यहाँ पर हम बीजी यानी कि बीजी के नाम से सेव कर लेंगे। तो इसका जो एक्सटेंशन कोड होगा वो कुछ और होगा। तो इसका इसका एक्सटेंशन कोड क्या है, जेपीजी, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख लीजिए ज़रा इसके इमेज यानी कि जो इमेज हमारा डाउनलोड हुआ वो आपको दिख रहा होगा इस तरीके से। तो डेस्कटॉप पे डाउनलोड हुआ है तो कोई बात नहीं, अगर आपका डाउनलोड फोल्डर में डाउनलोड हुआ है तो यहाँ पर रखेंगे जहाँ पर आपका फाइल है। तो HTML फाइल जहाँ पर है वहीं पर आपको ये बैकग्राउंड वाला इमेज रखना होगा, तभी आप इस चीज़ को लगा पाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर जो आपका HTML फाइल है वहीं पर हमारा बैकग्राउंड वाला इमेज भी है। तो वी एस कोड में आ जाइए। अभी आपको बीजी कलर, जब आपको कलर देना होगा तब बीजी कलर, अभी आपको इमेज लगाना है तो अब आपको यहाँ पर क्या करना होगा, बैकग्राउंड प्रॉपर्टी का यूज करना होगा। और जो आपका इमेज है तो B G dot J P G है हमारा इमेज, वो दे देंगे तो आपको वी एस कोड में अगर है तो आपको हिंट भी मिलता रहेगा, ठीक है। तो B G dot J P G लिख देंगे तो अभी बैकग्राउंड में कलर आ रहा था, यानी कि यहाँ पर कलर आ रहा था, आप रिलोड करिए ज़रा तो अब आपका इमेज आ जाएगा। ये देखिए परफेक्ट। तो कोई भी इमेज आप लगाना चाहते हो अपने वेब पेज पे तो लगा सकते हो, यानी कि वेब पेज का बैकग्राउंड अगर आप इमेज सेट करना चाहते हो तो ये बॉडी कलर का, यानी कि जो बॉडी है उसका एट्रीब्यूट होता है बैकग्राउंड के नाम से, उसको आप लगा सकते हो। तो सारे एट्रीब्यूट को, यानी कि किस टैग में कौन सा एट्रीब्यूट यूज करना है, वो सारी चीज़ें मैं आपको धीरे धीरे आगे बता दूंगा। फिलहाल एच वन से यहाँ पर लिखिए जरा इस तरीके से Justforcode, यानी कि हमने ऐसे डिफाइन कर दिया जस्ट फॉर।
जस्ट ऐसे लिखिए ज़रा, Justforcode, ऐसे मैंने लिख दिया, ठीक है। तो Justforcode आपको कहाँ दिखेगा, यहाँ पर देखिए रिलोड करेंगे तो यहाँ पर आपको Justforcode दिखा। अगर आपको जस्ट फॉर का कोड का कलर चेंज करना होता था तब आप क्या करते थे, आप स्टाइल के हेल्प से करते थे, यानी कि स्टाइल लगाते थे ना इस तरीके से, स्टाइल एट्रीब्यूट का यूज करते थे और कलर वगैरह रेड करते थे, ठीक है, इस तरीके से रेड करते थे। तो ये आपका स्टाइल वाली प्रॉपर्टी, यानी कि स्टाइल से रिलेटेड सारी प्रॉपर्टी css की प्रॉपर्टी है, इसको हटाइए। अगर आपको html का यूज करके इसको कलर वगैरह रेड करना होगा तो कैसे करेंगे, तो सबसे पहले ये समझिए इसको सेंटर में कैसे करेंगे। अगर आपको इस चीज़ को सेंटर में करना है html की हेल्प से कैसे करेंगे, जो आपका एच वन है, ये जो आपका एच वन है इसको यहाँ से कंट्रोल एक्स कर लीजिए, यानी कि कंट्रोल एक्स का मतलब कट कर लीजिए। सेंटर टेक को आपको स्टार्ट करना है और सेंटर टेक के बीच में आपको इस चीज़ को रखना है, एच वन को सेंटर टेक के बीच में जैसे आप रखेंगे ऑटोमेटिक ये सेंटर में चला जाएगा, ठीक है। ये देखिए रिलोड करिए, अब ये यहाँ पर सेंटर में आ गया, ठीक है। अब इससे इसको अगर आपको कलर करना है तो कलर करने के लिए आपको, आपको यहाँ पर फॉन्ट के नाम से, यानी कि फॉन्ट के नाम से एक जो है एट्रीब्यूट, सॉरी फॉन्ट के नाम से टैग मिलता है, उससे आपको इसको घेरना होगा। सपोज करो ये जो Justforcode है इसी को आपको कलर करना है, तो यहाँ पर आप क्या करेंगे, फॉन्ट का यूज करेंगे। तो कंट्रोल एक्स करिए जरा इस तरीके से, और यहाँ पर आप <clears throat> font define करिए, यानी कि फॉन्ट टैग का यूज करेंगे और इसके बीच में इसको लिखेंगे, फॉन्ट टैग के बीच में Justforcode, ठीक है। और यहाँ पर आप डिफाइन करिए जो डिफाइन करना है। तो फिलहाल मैंने ऐसे दे दिया, यानी कि अगर आप इसका फॉन्ट फैमिली चेंज करना है तो, तो फॉन्ट फैमिली अगर आपको चेंज करना है तो फेस, फेस, फेस एट्रीब्यूट का यूज करेंगे। तो फेस एट्रीब्यूट में अगर आपने ऐसे डिफाइन कर दिया सेंस, सॉरी फेस ऐसे लिखेंगे इक्वल टू सेंस सेरिफ, तो ऐसे डिफाइन करें सेंस हाइफन सेरिफ। तो ये आपका एक मतलब, आ, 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 ये आपका फॉन्ट फैमिली होता है सेंस सेरिफ, या वरदाना आप डिफाइन कर सकते हो इस तरीके से। तो वरदाना अगर आप लिखते हो तो वरदाना आपका आ जाएगा, परफेक्ट। तो कोई भी फॉन्ट फैमिली आप दे सकते हो, कैसे मैं बताऊंगा अभी आपको थोड़ी देर में कैसे देना है। देखिए रिलोड करेंगे तो फॉन्ट फैमिली चेंज हो गया। कोई भी फॉन्ट फैमिली आप कर देना चाहते हो तो नोट पैड में जाइए, आपको नहीं मालूम है फॉन्ट फैमिली कहाँ से देखेंगे, नोट पैड में, नोट पैड में जाएंगे और यहाँ पर क्लिक करिए ज़रा। ये देखिए जो आपका एडिट है, या इस पर क्लिक करिए फाइल पे, या व्यू पे क्लिक करिए। यहाँ पर फाइल पे क्लिक करेंगे इस तरीके से तो आपको फॉर्मेट कहीं ना कहीं दिखेगा। अगर आपको नहीं दिख रहा है, ठीक है, तो यहाँ पर आपको इसके अंदर देखेंगे कि कहाँ पर आएगा फॉन्ट, ये रहा फॉन्ट, इस पर क्लिक करिए। अब यहाँ पर आप फॉन्ट फैमिली वगैरह चेक कर सकते हो, ठीक है। तो फिलहाल तो देखिए यहाँ पर ये रहा फैमिली आपका, इस पर क्लिक करिए इस तरीके से, ठीक है। यानी कि जो आपका ये देखिए ना कैलिब्री है, कोई भी फॉन्ट फैमिली अगर आपको चाहिए वो यहाँ से आप निकाल सकते हो, ठीक है। फिलहाल कोई भी फॉन्ट फैमिली आपको यूज करना है तो यहाँ से देखिए, यानी कि उसको यहाँ से देखिए, इस पर यहाँ पर क्लिक करिए। जैसे आपको ये वाला यूज करना है, कॉपी कर लेंगे यहाँ से और अपने वी एस कोड में आके इसका वैल्यू बना देंगे। तो इसका वैल्यू जैसे आप बनाएंगे आउटपुट के रूप में वो फॉन्ट फैमिली आपको यहाँ पर नजर आ जाएगा। ये देखिए ना इस तरीके से आया। तो वरदाना ठीक था इसलिए इसको वरदाना रहने देते हैं हम, यानी कि वरदाना ये ठीक था इसलिए हमने वरदाना डिफाइन किया इस चीज़ को, परफेक्ट। इसका फॉन्ट साइज अगर आपको बढ़ाना है तो फॉन्ट साइज अगर आपको बढ़ाना है तो साइज के नाम से आप प्रॉपर्टी सेट करेंगे और साइज के अंदर सॉरी साइज के नाम से एट्रीब्यूट सेट करेंगे फिलहाल मैं नेक्स्ट जेस में काम कर रहा हूँ, इसकी वजह से मैं प्रॉपर्टी प्रॉपर्टी बोल रहा हूँ इस चीज़ को, ठीक है। तो ये आपका एट्रीब्यूट होता है। html के अंदर इस चीज़ को हम एट्रीब्यूट बोलते हैं, लेकिन जब यही चीज़ आप रिएक्ट के अंदर या नेक्स्ट जेस के अंदर काम करेंगे तो इसी चीज़ को हम प्रॉपर्टी बोलने लगते हैं वहाँ पर, ठीक है। तो साइज का वैल्यू आप वन से लेकर सेवन तक दे सकते हो। अगर आपने सेवन दिया इसका मतलब सबसे बड़ा फ़ॉन्ट साइज आएगा। रिलोड करेंगे तो देखिए बड़ा फ़ॉन्ट साइज हो गया। अगर आप वन देते हो तो सबसे छोटा फ़ॉन्ट साइज आएगा। तो वन से लेकर के सेवन तक कोई भी वैल्यू दे सकते हो। देखिए सबसे छोटा हो गया, ठीक है। तो फिलहाल इसको बड़ा ही रखना है, इसलिए मैंने सेवन दे दिया। तो साइज की हेल्प से आप इसका फ़ॉन्ट साइज कंट्रोल कर सकते हो बिना css का यूज किए। तो साइज में आप सेवन से ज़्यादा नहीं देंगे। अगर आपने यहाँ पर टेन दे दिया तो होगा क्या, ये काम नहीं करेगा आपका। नोटिस करिए मैंने रिलोड किया, ये काम नहीं कर रहा है, ठीक है। तो लास्ट आपका सेवन ही काम करेगा, तो यहाँ पर सेवन डिफाइन कर दिए। कलर चेंज करना है तो कलर के नाम से प्रॉपर्टी सेट करेंगे और कलर का वैल्यू आप डिफाइन कर दिए इस तरीके से, रेड या जो भी आपको डिफाइन करना है। तो कलर का वैल्यू मैंने ऐसे डिफाइन कर दिया रेड। तो नोटिस करिए अभी इसका जो कलर है वो चेंज हो जाएगा। ये देखिए रेड कलर में हो गया ना इस तरीके से, परफेक्ट। तो कोई भी कलर आप दे सकते हो, जरूरी नहीं कि रेड कलर दीजिए। तो फिलहाल ये जो बैकग्राउंड इमेज है ये सूट नहीं कर रहा है, तो अभी हमने बस आपको लगाने बताया, कोई भी बढ़िया सा बैकग्राउंड इमेज आप लगा देना। फिलहाल मैं यहाँ पर बीजी कलर का यूज कर लेता हूँ, यानी कि जो बीजी कलर वाली प्रॉपर्टी था, एट्रीब्यूट था, उसका यूज करता हूँ। और यहाँ पर जो कलर है उसको मैंने ऐसे डिफाइन कर दिया डीप पिंक, या आप यहाँ पर नेवी डिफाइन कर दिए। तो नेवी का मतलब एक कलर होता है नेवी ब्लू। ये देखिए रिलोड करेंगे तो नेवी कलर आ गया, ठीक है। ये देखिए Justforcode आपको यहाँ पर दिखा रेड कलर में। इस पर इस कलर को आप व्हाइट कर दीजिए तो ये और अच्छा दिखेगा। देखिए मैंने ऐसे व्हाइट कर दिया, परफेक्ट, ठीक है। नोटिस करिए देखिए व्हाइट हो गया है ना इस तरीके से। तो अभी आपने समझा कि सिर्फ और सिर्फ html की हेल्प से कैसे बैकग्राउंड कलर करेंगे। तो बॉडी में आपको लगाना है बैकग्राउंड कलर करना है तो कैसे टैग को सेंटर में करेंगे तो सेंटर टैग के अंदर रखेंगे उस चीज़ को। और कैसे आप जो है Justforcode को जो है कलर वगैरह करेंगे, यानी कि जो भी आपका टेक्स्ट है उसको कैसे करें। आप चाहें तो यहाँ पर इंटर कर सकते हो, फॉन्ट के अंदर भी आप इंटर करके ऐसे अरेंज कर सकते हो चीज़ों को, ठीक है। तो फॉन्ट के अंदर कितना प्रॉपर्टी आप लगा सकते हो, फेस हो गया, साइज हो गया, कलर हो गया, और भी होती है वो सब धीरे धीरे आप सीखेंगे, फिलहाल इतना सीखिए। ये देखिए अब इसके ठीक नीचे मुझे एक पैराग्राफ लिखना है, तो ये देखिए एच वन के ठीक नीचे मुझे पैराग्राफ लिखना है, इसलिए एच वन के ठीक नीचे पी टैग और यहाँ पर आपको एंटर कर लेना है। अब यहाँ पर कुछ भी आप लिख सकते हो, तो मैंने ऐसे डिफाइन कर दिया W W dot just for code service dot com. तो ये हमारी website है, आप इस पर विजिट कर सकते हो, just for code service dot com. अगर आप रिलोड करेंगे तो ये चीज़ आपको यहाँ पर दिखा, ये देखिए क्यों यहाँ पर दिखा, क्योंकि ये सेंटर टैग से लॉक्ड है, यानी कि ये देखिए सेंटर टैग के अंदर ही आपने इस चीज़ को लिखा। अगर आपने इस चीज़ को सेंटर टैग के बाहर लिखा होता, यानी कि सेंटर टैग के नीचे लिखा होता, तो फिर आपको ये यहाँ से स्टार्ट होता। देखिए रिलोड करेंगे, ये देखिए यहाँ से स्टार्ट हुआ। मुझे सेंटर में ही रखना था, इसलिए आपको इसको सेंटर टैग के अंदर ही रखना है। तो सेंटर टैग के अंदर रखिए जहाँ पर पहले था, यहाँ पर, ठीक है। कंट्रोल जेड करेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा ये। टेस्टिंग करिए, मैंने रिलोड किया तो यहाँ पर आ गया है, परफेक्ट। फ़ॉन्ट साइज थोड़ा अच्छा नहीं लग रहा है और कलर आपको चेंज करना होगा।
तो इसको आपको फॉन्ट से लॉक करना है, सिर्फ प्योर html से अगर आप करना चाहते हो तो फॉन्ट टैग का यूज करेंगे इस तरीके से, और जो भी आपका टेक्स्ट है उसको फॉन्ट से लॉक कर देंगे। अब इसमें आपको कलर वगैरह यूज करना है, पहले तो साइज डिफाइन कर दिए ताकि थोड़ा बड़ा हो जाए। तो साइज का मैंने यूज किया इस तरीके से, और साइज का वॉल्यूम मैं फाइव डिफाइन कर देता हूँ इस तरीके से, तो ये थोड़ा बड़ा हो जाएगा। रिलोड करेंगे तो देखिए बड़ा हो गया। कलर चेंज करेंगे तो ये अच्छा दिखेगा और बढ़िया दिखेगा, इसलिए आप कलर यानी कि कलर को यहाँ पर डिफाइन करिए इस तरीके से, और कलर का वॉल्यूम मैंने वाइट डिफाइन कर दिया ताकि इसका कलर चेंज हो जाए। तो वाइट कलर इसके अंदर लिखेंगे डुअल कोट के अंदर, ठीक है, ऐसे डिफाइन कर दीजिए वाइट, परफेक्ट। अब आप टेस्टिंग करिए तो इसका कलर भी वाइट हो जाएगा। और बड़ा करना है इस चीज़ को तो आप यहाँ पर क्या करिए, इसका साइज बढ़ा दीजिए, सेवन कर देंगे, यानी कि जो सबसे बड़ा साइज है वो डिफाइन कर देंगे, तो अब ये इतना बड़ा हो जाएगा, परफेक्ट, ठीक है। तो चलिए अब यहाँ पर काम करना आपको, तो ये साइज हो गया आपका और कलर हो गया, और क्या करना है, फॉन्ट फैमिली चेंज करना है। तो यहाँ पर आप फेस के नाम से, यानी कि फेस के नाम से एट्रीब्यूट सेट करेंगे और इसका वैल्यू आप डिफाइन कर दिया वरदाना, तो मैंने ऐसे डिफाइन कर दिया वरदाना, परफेक्ट। तो अब इसका फेस भी चेंज हो जाएगा, फेस का मतलब फॉन्ट फैमिली, ठीक है। देखिए नोटिस करिए चेंज हो गया ना इस तरीके से, परफेक्ट। अब इसको अगर आपको एनिमेट करवाना है, यानी कि ये चीज़ अगर आप एनिमेट करवाना चाहते हो तो कैसे करेंगे एनिमेट, इसको कंट्रोल एक्स करिए जरा, जो आपका टेक्स्ट है इसको मार्क मार्की टैग से लॉक करिए, या आप पूरे को लॉक कर दीजिए, ये जो पूरा फॉन्ट है, या आप पूरे पी टैग को ही मार्की टैग से लॉक कर दिए तो एनिमेशन होना शुरू हो जाएगा। तो ऐसे मार्की टैग को आप स्टार्ट करिए, और इस मार्की टैग के अंदर एक डायरेक्शन होता है, बिहेवियर होता है, सारी चीज़ें मैं बताता हूँ आपको। और यहाँ पर आप इस चीज़ को डिफाइन कर दिए इस तरीके से, तो अब ये ऑटोमेटिक मूव होने लगेगा। देखिए मैंने रिलोड किया इस तरीके से, अब ये इधर से निकल के आया, परफेक्ट। तो इसका डायरेक्शन वगैरह भी आप चेंज कर सकते हो, यानी कि मार्की के अंदर आप चाहें तो पहले तो इसका बैकग्राउंड कलर चेंज कर दें मार्की का। तो अगर आप मार्की का बैकग्राउंड कलर चेंज करना चाहते हो तो बीजी कलर, यानी कि बीजी कलर को आपको ऐसे डिफाइन करना होगा, और इसका वैल्यू अगर आपने यहाँ पर व्हाइट कर दिया तो इसका बैकग्राउंड कलर चेंज हो जाएगा। नोटिस करिए हमने व्हाइट डिफाइन किया, रिलोड करेंगे तो देखिए बैकग्राउंड कलर चेंज हो गया, और इसके अंदर जो टेक्स्ट था, ये जो टेक्स्ट आपका आ रहा है, ये इसका भी कलर चेंज हो गया, इसका कलर आप कुछ और कर दीजिए। तो यहाँ पर टेक्स्ट का कलर आपने व्हाइट दिया था, इसको रेड कर दीजिए तो ये और अच्छा दिखेगा। देखिए मैंने रिलोड किया, ये देखिए रेड कलर हो गया। आप इसको ब्लू करेंगे यानी कि ये वाला कलर तो और अच्छा दिखेगा, इसको नेवी कर दीजिए तो नेवी कलर और अच्छा दिखेगा, ठीक है, परफेक्ट। रिलोड करके टेस्टिंग करिए, अब ये नेवी कलर आ जाएगा। तो इधर से आ रहा है ये, इसका डायरेक्शन अभी क्या है, राइट है। लेफ्ट से डिफाइन करना चाहते हो तो डायरेक्शन आप चेंज कर सकते हो। तो ये जो आपका बीजी कलर जिसमें मार्की में आपने लगाया, इसी के अंदर आप डायरेक्शन के नाम से प्रॉपर्टी सेट कर सकते हो, यानी कि डायरेक्शन ऐसे डिफाइन कर सकते हो, डायरेक्शन, ठीक है। और इसका वैल्यू अगर आपने ऐसे डिफाइन कर दिया लेफ्ट, तो अब ये लेफ्ट से चलेगा आपका। नोटिस करिए मैंने रिलोड किया इस तरीके से, अब ये इधर, अच्छा लेफ्ट हमने डिफाइन किया, डायरेक्शन की स्पेलिंग देख लेंगे जरा। अगर आप राइट से डिफाइन करना चाहते हो, यानी कि अगर आप चाहते हो इधर से राइट से उधर जाए तो यहाँ पर राइट करेंगे। नोटिस करिए मैंने रिलोड किया, अब ये राइट से यानी कि लेफ्ट से निकलेगा और राइट में जाएगा, है ना, यानी कि लेफ्ट से निकलेगा और राइट में जाएगा। अगर आप चाहते हो कि राइट से निकले और लेफ्ट में जाए तो डायरेक्शन का वैल्यू आपको लेफ्ट डिफाइन करना है। इसका मतलब सिंपल सा ये है कि अगर आपने यहाँ पर लेफ्ट लिखा तो वो लेफ्ट की तरफ मूव करेगा, और अगर आपने राइट लिखा तो राइट की तरफ मूव करेगा। रिलोड करेंगे तो नोटिस करिए, ये देखिए ये आपका यानी कि लेफ्ट की तरफ मूव कर रहा है, क्योंकि हमने यहाँ पर लेफ्ट लिखा है, लिख रखा है। राइट डिफाइन करेंगे तो ये राइट आपका मूव करेगा, यानी कि राइट की तरफ से मूव करेगा। ये देखिए राइट की तरफ जाएगा मूव होता हुआ, परफेक्ट, ठीक है।
इसके अंदर कुछ और चीज़ें हैं जो आप लिख सकते हो, जैसे कि डायरेक्शन हो गया, और भी स्क्रॉल अमाउंट डिफाइन कर सकते हो। तो स्क्रॉल अमाउंट से क्या होगा, ऐसे लिखिए ज़रा स्क्रॉल अमाउंट है ना, तो स्क्रॉल ऐसे लिखिए अमाउंट, ठीक है। इस इस वाले प्रॉपर्टी से क्या होगा कि आप इसका स्पीड बढ़ा पाओगे, यानी कि इस पर इसका स्पीड कैसे बढ़ा पाएंगे हम, जैसे हमने यहाँ पर 15 लिखा तो थोड़ा स्क्रॉल यानी कि जो स्क्रॉल स्पीड है वो बढ़ जाएगा। देखिए काफ़ी फास्ट हुआ, और बढ़ा देंगे अगर आप 50 कर देते इस चीज़ को तो ये काफ़ी फास्ट होगा और ज़्यादा फास्ट होगा। देखिए मैंने रिलोड किया, अभी देखिए इतना फास्ट हुआ इस तरीके से, देखिए कितना ज़्यादा फास्ट हो रहा है। तो इस चीज़ को आप थोड़ा स्लो रखिए, 15 ही रखिए, ज़्यादा नहीं बढ़ाएंगे, परफेक्ट, ठीक है। तो स्क्रॉल अमाउंट से इसका एनिमेशन स्पीड कंट्रोल कर सकते हो। एक और डिफाइन कर सकते हो आप, यानी कि इसमें विद लगा सकते हो। तो विद यहाँ पर आप डिफाइन करिए अगला विद के नाम से, तो W I D T H ऐसे डिफाइन करेंगे, W I D T H width define करिए। और विद का वैल्यू अगर आपने 50 दे दिया, यानी कि 50% ऐसे दे दिया, तो ये चीज़ आपका यहीं पर, यानी कि 50% में ये देखिए यहीं से निकलेगा और यहाँ पर जाके खत्म होगा। अगर आप चाहते हो ये इसमें टच हो फिर रिटर्न आए, टच हो फिर रिटर्न आए, तो पहले तो इसका विद बढ़ा दिए थोड़ा, क्योंकि जो कंटेंट हमारा वो थोड़ा ज़्यादा बढ़ा है, तो 70% डिफाइन करिए। रिलोड करेंगे तो 70% में आएगा। अब मैं चाहता हूँ ये एनिमेशन जो हमारा निकल रहा है यहाँ पर जाके इसमें टच होकर रिटर्न आ जाए, टच होकर रिटर्न आ जाए। उसके लिए आपको क्या करना है, उसके लिए आपको बिहेवियर को, बिहेवियर को अल्टरनेटिव करना है, यानी कि बिहेवियर को आपको अल्टरनेट करना है। तो बिहेवियर के नाम से एक एट्रीब्यूट होता है, उसको डिफाइन करिए जरा। तो यहाँ पर लिखेंगे इस तरीके से बिहेवियर, ऐसे लिखिए बिहेवियर, और इसका वैल्यू यानी कि इसका वैल्यू क्या कर देंगे हम, अल्टरनेट कर देंगे। तो अल्टरनेट अगर आपने बिहेवियर का वैल्यू कर दिया तो अब क्या होगा, अब ये होगा कि अब ये उधर जाएगा और रिटर्न हो जाएगा। तो बिहेवियर में आपका यहाँ पर यू नहीं रहेगा, बस आप यहाँ पर ऐसे लिखेंगे B E H A V I O R behaviour, ठीक है। नोटिस करिए मैंने रिलोड किया, अब ये इसमें टच होगा और इधर ही टच होगा, यानी कि इधर से रिटर्न आ जाएगा। ये देखिए ना, यहाँ टच होगा, यहाँ टच होगा, परफेक्ट, ठीक है। ये देखिए, तो ये आपने समझा इस तरीके से कैसे आप काम करेंगे। तो थोड़ा आपका इंटरेस्ट आने लगा होगा HTML से रिगार्डिंग, धीरे धीरे आपको काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्ट आएगा, बस पेशेंस रखेंगे और काम करते रहिए। Thanks for enjoying the education of Justforcode. See you soon. जय हिंद, जय भारत।